हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूरत का फ़ेमस राजा रानी पराठा। फ्रेंड्स, ये गुजरात के सूरत का एक बहुत ही फ़ेमस स्ट्रीट फूड है और स्पेशली इसे सर्दियों में खाया जाता है। खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत हेल्दी है क्योंकि इसे बहुत सारी सब्जियों से बनाया जाता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपके घर में बच्चे हों या बड़े, सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो ये raja rani paratha बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कप गेहूँ का आटा, आधा कप बेसन, आधा कप मैंने यहाँ मैदा लिया हुआ है और एक चौथाई कप मैंने यहाँ ली है सूजी। फ्रेंड्स, हमें पहले इसका आटा लगा लेना है तो नमक डाल देंगे इसमें और दो टेबलस्पून के जितना ऑयल डाल देंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले एक बार, जैसे आटे में हम मोइन लगाते हैं ना, उस तरह हम तेल को आटे में अच्छे से मिक्स करेंगे। और हमें इसका थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए ऐसा आटा लगाना है जैसे हम रोटी या फिर पराठे के लिए लगाते हैं ना, बिल्कुल सेम उसी तरह का आटा हमें इसका लगा लेना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एक सेमी सॉफ्ट डो लगा लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड आटा आप इसके लिए ना लगाएँ क्योंकि हम इसमें स्टफिंग करेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा हार्ड आटा लगा लेंगे तो बेलते समय क्या होता है, वो आटा फटने लग जाता है और स्टफिंग बाहर निकलने लग जाती है। तो जैसे एकदम हम घर में रोटी या पराठे के लिए रेगुलर डो लगाते हैं ना, बस बिल्कुल सॉफ्ट टाइप का आपको इसका डो लगाना है। डो इकट्ठा हो जाएगा, थोड़ा सा ऊपर से तेल से इसको ग्रीस कर देंगे और अच्छे से एक बार इसको फिर से मसल के अच्छे से चिकना कर लेंगे। तो ये हमारा डो लग के तैयार हो चुका है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे रेस्ट करने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए। तो इसको ढक देते हैं और तब तक हम इसकी स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो गाजर ली है जिसे कद्दूकस करके मैंने निचोड़ के लिया हुआ है। एक टमाटर लिया है जिसको मैंने बीज निकाल के बारीक काटा है, उसको भी हम निचोड़ के लेंगे। ध्यान रहे कि सब्जियों में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, तो हमें सारी सब्जियों को एकदम निचोड़ के यूज़ करना है और धोना है तो आप इसको काफ़ी देर पहले धो के रख दें। मैंने यहाँ पे प्याज लिया हुआ है एक, जिसे मैंने इस तरह से बारीक काट के लिया है। एक शिमला मिर्च ली है जिसको बारीक काट के लिया है मैंने। थोड़ी सी पत्ता गोभी ली है जिसको मैंने बारीक काट के लिया हुआ है। यहाँ पे सारी सब्जियों को मैंने पहले अच्छे से धोया, सुखाया, पोंछ के उसको बारीक काटा है। ध्यान रहे कि आपको किसी सब्जी को चॉपर में चॉप नहीं करना है, उससे क्या होता है कि सब्जियों में पानी ज़्यादा आ जाता है। अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का मैंने पेस्ट लिया हुआ है। अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। हरे प्याज का ये सफ़ेद प्याज मैंने लिया हुआ है और उसका हरा हिस्सा भी मैंने इस तरह से बारीक काट के ले लिया है यहाँ पे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी यूज़ कर सकते हैं और नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। आलू ले लिए हैं चार बॉईल किए हुए, इसको भी मैश करके डाल देंगे या फिर इस तरह से कद्दूकस करके डालेंगे। दो चीज़ क्यूब लिए हुए हैं, दो चीज़ क्यूब को इस तरह से कद्दूकस करके डाल देंगे। फ्रेंड्स, ये जो पराठा मार्केट में मिलता है ना, इसमें तो चीज़ जब बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन आप घर में बना रहे हैं तो चीज़ अपने अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। 100 ग्राम पनीर लिया है मैंने, जिसको इस तरह से कद्दूकस करके डाल देंगे या फिर आप चाहें तो इसको हाथ से क्रम्बल करके भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे कद्दूकस करके डाल रही हूँ।
अब यहाँ पे सारी चीज़ें डाल दी हैं, उसके बाद कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो एक से डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्ची डाल रही हूँ, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है मैंने और दो चम्मच भर के मैं यहाँ पे धनिया जीरा का पाउडर डाल रही हूँ, या फिर आप सिर्फ धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। एक से डेढ़ टी स्पून मैं यहाँ पे चाट का मसाला डाल रही हूँ और आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। चाट मसाले में भी नमक होता है, इसलिए नमक ध्यान से डालें। एक टी एक टेबल स्पून भर के मैंने यहाँ शेजवान चटनी डाली है। आप चाहें तो चिली सॉस भी यूज़ कर सकते हैं, रेड चिली सॉस। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे कि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी और बाइंडिंग जैसी एक हो जाएगी। ध्यान रहे फ्रेंड्स, बस आपको इस बात का ध्यान रखना है स्टफिंग बनाते समय कि सब्जियों में ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए। आप जो भी सब्ज़ी यूज़ कर रहे हैं उसको धो लें पहले से और अच्छे से पोंछ के सुखा के काटें, जिससे कि उसमें पानी ना रहे। और जो पानी वाली चीज़ें हैं उसको आपको अच्छे से निचोड़ के लेना है। तो ये हमारी स्टफिंग बनके यहाँ पे रेडी हो गई है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। यहाँ पे हमने जो आटा लगा के रखा था इसको भी रेस्ट करते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। इसको एक बार अच्छे से फिर से मसल लेंगे और आप देख सकते हैं हमारा आटा कितना एकदम चिकना हो गया है मसल मसल के। बस अब हम इसकी बराबर बराबर लोई तोड़ लेंगे। तो इतने आटे में मैं यहाँ पे जिसकी चार लोई बना रही हूँ। ये जो पराठा होता है ना, ये थोड़े बड़ा और मोटा बनता है फ्रेंड्स, तो इसलिए इसकी बड़ी बड़ी लोई लेनी है आपको। तो इतने आटे में आपके चार से पाँच पराठे बन जाएंगे। आप बड़े बड़े बना रहे हैं तो चार बन जाएंगे, छोटे छोटे बना रहे हैं तो पाँच बन जाएंगे। अब इसको इस तरह से पराठे की तरह बेल लेंगे। जैसे हम कोई भी स्टफ पराठा भरने के लिए बेलते हैं ना, उस तरह इसको थोड़ा सा छोटा और मोटा बेलेंगे और इसमें ये स्टफिंग लगा देंगे। नॉर्मल जो हम पराठा बनाते हैं ना, उससे इससे थोड़ी सी ज़्यादा स्टफिंग भरनी है, क्योंकि ये भरा हुआ पराठा ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो थोड़ी सी ज़्यादा स्टफिंग भरें, अच्छे से इसको पैक कर देंगे और जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा है उसको निकाल देंगे। तो अच्छे से इसको एक बार राउंड शेप दे देंगे और हाथ से हल्के से प्रेस कर देंगे। सूखा आटा लगा के पहले चारों तरफ अच्छे से हाथ से फैला देंगे। इससे क्या होगा, स्टफिंग चारों तरफ अच्छे से फैलेगी। अब हम इसको बेल लेंगे। तो हमें इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, इसको हमें हल्का सा मोटा ही रखना है, क्योंकि हमने इसको स्टफ़ किया है। ज़्यादा पतला करेंगे तो स्टफिंग बाहर निकलने लग जाएगी। तो आप इसको हल्का सा बड़ा और मोटा ही बेलें तो ये खाने में भी टेस्टी लगेगा और बनेगा भी अच्छा और आपका जो पराठा है वो फटेगा भी नहीं। तो यहाँ पे मैंने इसको बेल लिया है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी फटा नहीं है ये और स्टफिंग बिल्कुल भी गीली नहीं है। हमें इसको बेल बेल के रखना नहीं है, बस आपको बेलते जाना है और सेकते जाना है। तो तवा मैंने यहाँ पहले से ही गर्म करने रख दिया था, इसको तवे पे चढ़ा देंगे और जैसे हम कोई रेगुलर पराठा सेकते हैं ना, उसी तरह इसको सेक लेंगे। जब ये एक तरफ से सिक जाएगा, इसकी साइड को चेंज कर देंगे, घी या फिर तेल लगा देंगे इस तरह से और दोनों साइड से घी या तेल लगाते हुए हमें अच्छे डार्क स्पॉट्स आ जाने तक इसको सेक लेंगे। दोनों तरफ से तेल या फिर घी लगा देंगे और ये देखिए हल्के हल्के हाथ से इसको प्रेस करते रहेंगे जब तक ये दोनों तरफ से अच्छा ब्राउन नहीं हो जाता है। हमें एकदम इससे अच्छा क्रिस्पी और करारा होने तक सेक लिया है। अब हमें क्या करना है, उसी सेम तवे पे हमें थोड़ा सा बटर लेना है। बटर को मेल्ट होने देंगे और हमने जो स्टफिंग बना के रखी है ना, ये इसमें डाल देंगे।
बटर के साथ हमें स्टफिंग को थोड़ा सा फ्राई करना है, जिससे जो स्टफिंग में थोड़ा सा गीलापन है ना वो भी निकल जाएगा और जो सब्जियों का हल्का सा कच्चापन होता है ना वो भी निकल जाएगा। बस तीन से चार मिनट के लिए हमें सब्जियों को इस तरह से बटर में थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, जिससे कि सब्जियों का हल्का सा मॉइस्चर निकल जाए। तो यहाँ पे ये सब्जियाँ भी हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अभी हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और ये जो हमने पराठा सेक के रखा था ना, इसको इस तरह से नाइफ़ या फिर पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से इस तरह से पिज़्ज़ा की शेप में हम इसको कट कर लेंगे। इससे क्या होता है, ये खाने में बहुत ईजी होता है और बच्चों को बहुत पसंद आता है इस तरह से पिज़्ज़ा की शेप में कटा हुआ पराठा। तो जो मार्केट में मिलता है ना, वो सेम इसी तरह से मिलता है। तो हम इसको पिज़्ज़ा की शेप में कट कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ, स्टफिंग एकदम चारों तरफ बहुत अच्छे से फैली हुई है। अब हमने ये जो सब्जियाँ फ्राई करके रखी थी ना, गरम-गरम सब्ज़ी हम इस पराठे के ऊपर इस तरह से पूरे में स्प्रेड कर देंगे। बहुत ज़्यादा मोटी लेयर आपको इस पराठे सब्जियों की नहीं लगानी है, बस पतली सी लेयर लगाएं। उसके बाद आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ी सी इस तरह से पनीर को ग्रेट कर सकते हैं। आप चाहें तो अगर छोटे बच्चों को दे रहे हैं ना, तो थोड़ी सी चीज़ भी इसके ऊपर इस तरह से पनीर और चीज़ दोनों मिला के इस तरह से ग्रेट करके इसके ऊपर डाल सकते हैं। इससे ये दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ी सी टमाटो केचप इसके ऊपर इस तरह से इससे सजा देंगे। ये सब करना ऑप्शनल है, लेकिन इससे क्या होता है, ये देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस तरह से थोड़ा सा टमाटो केचप लगा देंगे। थोड़ी सी हम इसके ऊपर इस तरह से मेयोनीज़ लगा देंगे। बच्चों को तो ये पराठा आप लेके जाएंगे ना तो देखते ही इस पर टूट पड़ेंगे। दिखने में इतना ज़्यादा टेस्टी और मतलब इतना टेम्पटिंग लगता है ना ये दिखने में ही कि बस सबका मन आ जाएगा इसको खाने के लिए। थोड़ी सी धनिया पत्ती से इसको गार्निश कर देंगे और ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा raja rani paratha बनके तैयार हो गया है। और ये लीजिए, एक टुकड़ा मैं आपको काट के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। इसी तरह से आप बच्चों को सर्व करेंगे ना, पूरी प्लेट एक बार में चट कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस सूरत के फ़ेमस राजा रानी पराठे की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, उससे मेरे आगे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। Thank you.